नौशकार सभी को हमारे YouTube चणनल पे आप सभी का स्वागत है आज हम पढने वाले हैं आर्टिकल 167 क्या है भारती समिदान का आर्टिकल 166 क्या करता है भारती समिदान का आर्टिकल 167 राज जिपाल को जानकारी के सम्मन में है चो हमारा राज जी का राज जिपाल होगा उसको जानकारी कौन देगा मुख्य मंतरी देंगे माननी मुख्य मंतरी राज जिपाल को हर एक जानकारी देंगे ऐसे राश्टर पती को हर एक जानकारी कौन देटा था प्रधान मंतरी देटा था उसी प्रकार राज जिपाल को हर जानकारी मुख्यमंतरी प्रवाइड कराएंगी वह जानकारी कौन-कौन सी किस-किस प्रकारगी हो सकती है उसके बारे में आपको पता है तो कमेंट करो, नहीं पता है तो बने रो हम बताएंगे आपको लेकिन आप लोग जानो जरूर जिससे आपका politics में रुची बढ़ सके और politics में आप आगे बढ़ सकते हैं politics हमारे भारत में बहुत होती है देखानी हर एक politics की किस्से है कहीं पर खोलगे, कहीं सामिधान संसोधन कर देते हैं तो संसोधन का आप छोड़ो बात करते हैं आपर राजिपाल को जानकारी के संबन्द में राजिपाल को जानकारी कौन देगा मुख्यमंत्री देंगे कौन कौन सी जानकारी देंगे बिल चेजुडी जानकारी पिससे कोई बिल आ गया विधेक जिससे कहते हैं कोई विधेक पास करना है तो राजिपाल को जानकारी देन अब राश्टरपत राज जिपाल को बताना बड़ेगा ना कि हमारे राज जी में हमारे राज जिपाल महोदे हो बिभरती निकाली है तो इस पर विचार भी माशाब भी करो अब किसी अधिकारी का ट्रांसफर करना है किसी अधिकारी को बुलाना है या किसी अधिकारी का दूसरे राज जिम ट्रांसफर करना है यह ट्रांसफर वा बिल से जुड़ी जानकारी मुख्यमंत्री महोदे जी राजबाल को देंगे वह जितने काम होंगे राजी में उन सभी की जानकारी मुख्यमंतरी राजिपाल को देगा ये किस में ये राजिपाल जी को अधिकार किस आर्टिकल में मिला है आर्टिकल 166 में मुख्यमंतरी से सभी जानकारी हासिल करने का अधिकार बादा राजिपाल जी को आर्टीक्ल 100-60 में मिला हुआ है तो आप से पैच्न पूशा गया कि राजिपाल को वह अधिकार बताओं जो मुखे मंतिरी द्वारा किये गए कामों को राज जिपाल तक पहुंचाए हाना तो आप बताओ कि वह आर्टिकल एक्सो सरसाथ है मुखे मंत्री जो भी कारे करेंगे वह राज जिपाल तक सूचित करेंगे हाना तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर कर लो मिलते हैं आर्टिकल 168 के साथ धन्य